Realme smartphone के अंदर एक नया अपडेट आया है यूआई का C.09। ये अपडेट सभी Realme smartphone के अंदर आने वाला है, तो आज मैं इसी अपडेट के बारे में बात करने वाला हूँ। इस अपडेट के अंदर क्या क्या नया ऐड होने वाला है, आप लोगों को ये अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं, इन्हीं सभी टॉपिक पर आज हम बात करने वाले हैं। सो अगर आप कोई Realme का स्मार्टफोन यूज करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आइए फटाफट इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं यूज़ करता हूँ realme 3 pro। यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं realme 3 pro मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसके अंदर जो अपडेट आ चुका है, मैंने अपडेट कर लिया है। अब मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि इसके क्या क्या फीचर नए ऐड हुए हैं। उसके अलावा मैं बाद में बताऊंगा आप लोगों को कि इस अपडेट को आपको अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं। तो यहाँ पर हम फीचर पर क्लिक करेंगे, देन यहाँ पर जो है सारे फीचर्स आ जाते हैं। जितनी भी चीज़ें अपडेट की गई हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं। सो, सबसे पहले जो है सिक्योरिटी के अंदर जो है एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल को जो है अपडेट कर दिया है, जो कि सितंबर 2020 का आ चुका है। उसके अलावा Realme लैब के अंदर कुछ चीज़ें ऐड की गई हैं, super night time stand by feature, ये कुछ Realme lab के अंदर ऐड किया गया है। वैसे ज़्यादातर Realme lab को कोई यूज़ नहीं करता है। उसके अलावा यहाँ पर जो है सेटिंग के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें ऐड की गई हैं, जैसे कि added default audio recording device option. तो आपको जो एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑडियो रिकॉर्डिंग का, जो कि डिफ़ॉल्ट ऑडियो रिकॉर्डिंग के नाम से होगा, तो इसको यूज कर सकते हैं। उसके अलावा जो है added deep cleaning feature and improved background cleaning, तो ये फीचर सेटिंग के अंदर ऐड कर दिया गया है। उसके अलावा added a return button in screenshot preview, यहाँ पर जो है जब हम स्क्रीनशॉट लेते थे तो वहाँ पर जो एक नया बटन ऐड कर दिया गया है जो कि प्रीव्यू का है, तो वहाँ पर जो है आप देख पाएंगे कि आपका स्क्रीनशॉट कैसा है। उसके अलावा added added long press to copy IMEI in the status information interface, तो यहाँ पर जो है क्या होगा कि एक नया फीचर ऐड कर दिया गया है जहाँ से आप जो है IMEI number को कॉपी कर पाएंगे, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। उसके अलावा यहाँ पर जो है added automatic download option for app update when connected to WiFi, यहाँ पर जो एक नया फीचर ऐड कर दिया गया है कि अगर आपका स्मार्टफोन जो है वाईफाई से कनेक्ट होगा तो ऑटोमेटिक जो ऐप के अपडेट आएंगे वो सारे ऑटोमेटिक अपडेट होते रहेंगे। उसके अलावा यहाँ पर जो है added time display option for the status bar, status bar पर जो है यहाँ पर एक नया ऑप्शन ऐड कर दिया गया है जो कि टाइम डिस्प्ले का होने वाला है, तो ये भी आप चेकआउट कर सकते हैं कि कैसा क्या ये है। उसके अलावा added shortcut at the bottom of security settings, added shortcuts at the bottom of the settings, other settings, optimize the experience in WiFi settings, तो ये सारी चीज़ें जो है सेटिंग के अंदर ऐड की गई हैं। उसके अलावा यहाँ पर जो है स्टेटस बार पर कुछ चीज़ें ऐड की गई हैं, added to OTG switch और उसके अलावा जो है यहाँ पर popup window system update notification, उसके अलावा यहाँ पर जो है optimize mute bell vibrate icon status, ये सारा कुछ जो है स्टेटस बार पर अपडेट किया गया है। उसके अलावा यहाँ पर जो स्क्रीनशॉट के अंदर कुछ फिक्स किए गए हैं कुछ बग्स। उसके अलावा यहाँ पर जो है added auto scrolling feature in scrolling screenshot, तो यहाँ पर जो है ऑटो स्क्रॉलिंग फीचर ऐड कर दिया गया है स्क्रीनशॉट जब आप लेंगे। सिस्टम के अंदर added the feature of long press the icon to uninstall the app the draw mode, यानी कि जो आपके होम स्क्रीन पर जो ऐप होते हैं वहाँ से भी जो है अब आसानी से किसी भी ऐप को अनइंस्टॉल कर पाएंगे, पहले जो है ऐसा नहीं होता था। उसके अलावा fix the font size issue of charging animation, कुछ इशू भी फिक्स किए गए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। Fix the issue that the fingerprints name are sent to default when restarting the system in mute user mode. उसके अलावा फिक्स the crashing issue, तो यहाँ पर जो कुछ बग्स वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा फिक्स किए गए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ऐड की गई हैं, आप इनको जो है मैनुअली जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर दिखाने लगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर जो है मतलब हर एक चीज़ ऐड की गई है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं added the O T G switch, तो मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर स्टेटस बार पर जो है कहीं ना कहीं आपको जो है ओ टी जी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर तो नहीं है, ये देखिए ये जो है ओ टी जी का ऑप्शन आ चुका है, तो इसको आप यूज कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से जो है पकड़ के यहाँ पर रख सकते हैं, ये जो है आपको यहाँ पर मेन पर अब मिल जाएगा। ये देखिए ओ टी जी का आ गया। तो इसी तरीके से जो है सारे फीचर जितने भी ऐड किए गए हैं वो सारे आपको जो है मिल जाएंगे, आप जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। तो ये अपडेट जो है रियलमी के सभी स्मार्टफोन के अंदर आने वाला है, तो ये अपडेट आपको बेझिझक कर लेना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर कुछ बग्स वगैरह फिक्स किए गए हैं, उसके अलावा कुछ नई चीज़ें ऐड की गई हैं। तो अगर आप अपने स्मार्टफोन को अपडेट कर लेते हैं इस अपडेट से, तो आपके स्मार्टफोन के अंदर कुछ नई चीज़ें देखने को मिलेंगी। फटाफट अपडेट कर लीजिए और नई चीज़ों का लाभ उठाइए। आशा करता हूँ कि आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हमेशा इसी तरह की लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। नमस्कार, मिलता हूँ न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में।